हेलो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी की इडली की रेसिपी। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पहली ही बार में आपकी इडली बहुत ही ज़्यादा जालीदार और सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। बिना इडली स्टैंड के भी हम इसे बना सकते हैं। कटोरियों में ही हम इस इडली को बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हमारी इडली बनकर तैयार होगी। कुछ टिप्स मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इडली बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधी कटोरी सूजी ले ली है और इसमें हम आधा दही डाल देंगे। जितनी हम सूजी लेंगे उससे हाफ हमें दही डालना है। कितनी भी आप इडली बनाएं, जितनी आप सूजी लें उससे हाफ दही डाल दें। उसके बाद में इसमें हम डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हम इसमें अभी पानी डाल देते हैं। एकदम से सारा पानी नहीं डालना है और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया जालीदार और सॉफ्ट इडली आपकी बनकर तैयार होगी। बैटर आपका बढ़िया होना चाहिए इडली के लिए। तो अभी पानी मैंने इसमें और डाल दिया है क्योंकि अभी ये काफ़ी गाढ़ा है। अच्छी तरह से अभी हम इसे मिक्स कर देंगे। और अभी मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से अभी हम इसे मिक्स कर देते हैं। तो ये लीजिए, हमारा इडली बनाने के लिए बैटर जो है बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो मैंने इसमें अभी पानी जितना मुझे डालना था मैंने डाल दिया है। बस इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। यहाँ पर मैंने ये वाला कप एक पानी का लिया था, इसके तीसरा हिस्सा पानी का बच गया है। दो हिस्से यहाँ पर मैंने यूज कर लिए हैं। सूजी के हिसाब से पानी बताऊँ तो मैंने आधी कटोरी सूजी ली थी, तो मैंने ये वाली एक कटोरी पानी की यूज की है। तो पानी मैंने अभी इसमें थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि सूजी रखे हुए भी काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो उसको मैंने आधे घंटे के लिए रख दिया है सेट होने के लिए। आपको जल्दी इडली बनानी है तो आप इसे पंद्रह मिनट के लिए भी रख सकते हैं। पंद्रह मिनट में ही हमारा बैटर परफेक्ट तरीके से तैयार हो जाता है। तो अभी यहाँ पर मैंने कटोरियों में थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल दिया है। इनको मैंने अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है क्योंकि मैं बिना इडली स्टैंड के कटोरियों में ही इडली बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर बैटर को रखे हुए आधा घंटा हो चुका है। बैटर हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुका है। दोबारा से एक बार मैंने इसे फेंट लिया है। अभी यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ इनो। इनो आपको तभी डालना है, एक साइड मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इनो आपको तभी डालना है कि बिल्कुल परफेक्ट आपको बस इडली रखनी है बनाने के लिए। पानी आप पहले गर्म कर लें, जब पानी गर्म हो जाए तब आप इनो फटाफट से डालकर इसे कटोरियों में डाल दें तुरंत ही और फिर इसे स्टीम होने के लिए रख दें। तो यहाँ पर मैंने आधी पैकेट इनो का डाला है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप उसमें एक पैकेट इनो का डाल सकते हैं। तो अभी हम इन्हें कटोरियों में भर देते हैं इडली के बैटर को। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से एक बराबर का इन कटोरियों में भर दिया है। तो अभी हम कटोरियों को थोड़ा सा इस तरह से टैप टैप कर देते हैं ताकि जो भी इनमें एयर बबल्स होंगी वो सेट हो जाएंगी। यहाँ पर पानी गर्म हो चुका है तो यहाँ पर मैंने इसमें एक स्टैंड रख दिया है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप एक कटोरी रख दें, उसके ऊपर एक छोटी सी प्लेट रख दें और फिर आप कटोरी को इस तरह से सेट कर दें। तो यहाँ पर कटोरियों को मैंने रख दिया है। तो अभी हम इसे कवर कर देते हैं। यहाँ पर मैंने ढक्कन पर कपड़ा लगा लिया है ताकि स्टीम का पानी जो है वो ऊपर ना गिरे। इस तरह से आप कोई भी कपड़ा लगा लें और इसे हम स्टीम होने देते हैं। यहाँ पर मैंने इसको पंद्रह मिनट लो फ्लेम पर, पहले हम पाँच मिनट हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे, फिर हम लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पर इडली हमारी परफेक्ट तरीके से बीस मिनट में बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए अभी हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम इन कटोरियों को ठंडा होने देते हैं, फिर हम इडली को बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर कटोरियाँ ठंडी हो चुकी हैं। तो इडली को सबसे पहले हम चाकू से इस तरह से साइड से हटा लेंगे, उसके बाद में ये आसानी से बाहर निकल आती हैं। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी सॉफ्ट इडली बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार इडली बनकर तैयार हो चुकी है। अभी हम इसे एक प्लेट में रख देते हैं और इसी तरह से बाकी इडली को भी हम बाहर निकाल लेते हैं कटोरियों में से। आप इसे सांभर और नारियल की चटनी के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप उसकी रेसिपी भी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, हम आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करेंगे। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की रेसिपी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए कितनी जालीदार हमारी इडली बनकर तैयार हुई है। तो बाय बाय गाइस, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।